हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल unique kichen में। और आज हम लेकर आए हैं आपके लिए एक नई रेसिपी जिसका नाम है चिकन हांडी, जिसे बनाने और खाने दोनों में आपको बहुत मज़ा आने वाला है। तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों हम अब शुरू करते हैं अपनी चिकन हांडी की रेसिपी। इसके लिए आपको सबसे पहले एक हांडी की ज़रूरत पड़ेगी जो बाज़ार में बहुत आसानी से मिल जाती है। इसे हम एक रात पानी में भिगो कर रखेंगे, उसके अंदर पानी भर लेंगे और एक रात रखने के बाद फिर हम उसको अपने यूज़ में लाएंगे। तो आइए दोस्तों अब हम शुरू करते हैं अपनी रेसिपी का प्रिपरेशन। इसके लिए सबसे पहले हमें लगेगा आठ सौ ग्राम के करीब चिकन। इसे हम अच्छे से साफ़ कर लेंगे। साफ़ करने के बाद दोस्तों हम इसे मैरिनेट करेंगे। मैरिनेट करने के सबसे पहले हम चिकन में आधा चम्मच नमक ऐड करेंगे। इसके बाद हम एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। पेस्ट डालने के बाद हम इसमें आधा चम्मच के करीब हल्दी यूज़ करेंगे। अब आधा चम्मच के करीब गरम मसाला ऐड करेंगे। अब आधा चम्मच के करीब धनिया पाउडर ऐड करेंगे। इसके बाद हम इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च ऐड करेंगे। दोस्तों इन सभी चीज़ों को डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिला लेंगे जिससे कि मसाले चिकन के अंदर पूरी तरह से फील हो सकें। इसके लिए हम सबसे पहले एक नॉन स्टिक पैन लेंगे। इसके बाद हम इसमें पचास ग्राम सरसों का तेल ऐड करेंगे। दोस्तों पैन में तेल लेने के बाद उसे ब्रश की सहायता से पैन को पूरी तरह से ग्रीस कर लेंगे जिससे कि तेल पूरी तरह से पैन में फैल जाए। तो दोस्तों हमारा ऑयल पूरी तरह से गर्म हो गया है। अब इसमें हम अपना मैरिनेट किया हुआ चिकन ऐड करेंगे और इसे धीमी आंच पे तब तक फ्राई करेंगे जब तक इसका कलर सुनहरा ना हो जाए। दोस्तों इस चीज़ का अच्छे से ध्यान रखें कि चिकन को बीच बीच में चलाते रहें जिससे कि चिकन पैन में चिपके ना या जले ना। दोस्तों चिकन का हमें कम से कम बीस मिनट तक पकाना है जिससे चिकन कम से कम तीस परसेंट तक पक जाए। ध्यान रखें दोस्तों हमें चिकन को तीस परसेंट ज़्यादा कुक नहीं करना है। दोस्तों चिकन को बीच बीच में चलाते रहें और ढक्कन की सहायता से करीब इसे दस मिनट तक ढक के पकाएं। दोस्तों चिकन को ढके हमें दस मिनट हो चुके हैं और देखिए चिकन अब लगभग तीस परसेंट के आसपास पक चुका है। अब हम इसे उतार कर अलग कर लेंगे। चलिए दोस्तों अब अब आगे की शुरुआत करते हैं। दोस्तों हमने चिकन को पैन से बाहर कर लिया है। अब पैन में बचे हुए तेल को ही हम मसालों को भूनने के लिए इस्तेमाल करेंगे। मसाले को तैयार करने के लिए सबसे पहले इसमें हम बारीक कटे हुए अदरक के लच्छे डालेंगे। इसके बाद हम स्लाइस की हुई हरी मिर्च का इस्तेमाल करेंगे चार से पाँच। इसके बाद हम इसमें लहसुन की तीन बड़ी कलियां ऐड करेंगे। तो चलिए दोस्तों अब इसमें हम चिकन की जान मतलब प्याज ऐड करते हैं। तो दोस्तों सारी चीज़ों को चम्मच की सहायता से लगभग दस से पंद्रह मिनट तक गोल्डन होने तक फ्राई करते रहें। इसका विशेष ध्यान रखें कि फ्लेम तेज ना हो, हम मीडियम फ्लेम पे इसको फ्राई करेंगे। दोस्तों अब हम इसे दस मिनट के लिए ढककर पकाएंगे। दोस्तों देखिए ढकने की वजह से हमारा प्याज पूरी अच्छी तरह से गल गया है।
और गोल्डन ब्राउन भी हो चुका है। अब आइए अब इसमें अब हम टमाटर ऐड करते हैं और चम्मच की सहायता से हम इसे चलाते रहेंगे। दोस्तों टमाटर को गलाने के लिए हम इसमें एक चुटकी नमक का यूज़ करेंगे। नमक डालने के बाद दोस्तों अच्छे से टमाटर और प्याज को मिक्स कर लें और ढक्कन की सहायता से करीब दस मिनट के लिए ढक दें। तो देखिए दोस्तों हमारा टमाटर प्याज वगैरह सब अच्छे से पक चुका है। अब इसे हम अलग से निकाल कर रख लेंगे। तो चलिए दोस्तों हम अब चिकन हांडी की रेसिपी शुरू करते हैं, जिसके लिए हमने पहले ही बताया था कि हमें एक हांडी की ज़रूरत होगी, जिसे हमने रात भर पानी में भिगो के रखा था। दोस्तों अब हम हांडी को गैस पर रखकर गर्म करेंगे। दोस्तों अब देखिए हमारी हांडी अच्छे से गर्म हो चुकी है। अब इसमें हम लगभग सौ ग्राम के आसपास सरसों का तेल ऐड करेंगे। दोस्तों हम चम्मच की सहायता से तेल को हांडी में चारों तरफ फैला लेंगे। दोस्तों देखिए अब तेल हमारा गर्म हो चुका है। तो चलिए दोस्तों अब पारी आ चुकी है गरम मसालों की, तो हम शुरुआत करते हैं। दोस्तों अब हम इसमें खड़े मसाले, जिसमें जीरा, गोल मिर्च, बड़ा इलायची, छोटी इलायची, लौंग वगैरह होता है, जो मार्केट में इजीली अवेलेबल होता है। अब इसमें हम चार से पाँच करीब तेज पत्ता ऐड करेंगे और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। दोस्तों हमने पहले जो प्याज टमाटर भून के रखा हुआ था, अब उनको हम हांडी में ऐड कर लेंगे। अब इसे हम चम्मच की सहायता से अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें हम एक चम्मच के करीब फ्रेश अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे।
अब दो चम्मच के करीब इसमें चिकन मसाला ऐड करेंगे। अब आधा चम्मच के करीब इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। अब आधा चम्मच के करीब इसमें कुटी हुई काली मिर्च ऐड करेंगे। अब आधा चम्मच के करीब इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। अब आधा चम्मच के करीब धनिया पाउडर यूज़ करेंगे।
दोस्तों अब इसमें हम आधा कटोरी के आसपास दही ऐड करेंगे। दोस्तों दही डालने के बाद इसमें हम स्वादानुसार नमक ऐड करेंगे। दोस्तों हम इसमें अब एक चम्मच के करीब कश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल करेंगे। सारे मसालों को डालने के बाद दोस्तों चम्मच की सहायता से हम सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे, जिससे कि मसाले आपस में मिल जाएं और अच्छे से पक पाएँ। दोस्तों अब इसमें हम फ्राई किया हुआ चिकन जो हमने पहले ही निकाल के रख लिया था, हम इसे अब ऐड करेंगे। दोस्तों चिकन डालने के बाद सारी चीज़ों को हम चम्मच की सहायता से अच्छे से मिला लेंगे। अब इसमें हम एक गिलास के करीब पानी ऐड करेंगे। पानी ऐड करने के बाद इसे दोबारा से हम अच्छे से मिला लेंगे। तो चलिए दोस्तों अब इसमें बारीक कटे हुए धनिया को भी ऐड कर लेते हैं। दोस्तों अब इसी समय ध्यान दें, दोस्तों हांडी को ढकने के लिए हम एक ढक्कन का यूज करेंगे, जिसमें मैंने पहले से ही एक छोटा सा छेद कर लिया हुआ है, जिसकी सहायता से भाप निकल पाए। दोस्तों ढक्कन को पलट कर लगा दें। दोस्तों चिकन को अच्छे से दम लगाने के लिए हमें ढक्कन को अच्छे से पैक करना पड़ेगा, जिसके लिए हमने आटे की लोई का इस्तेमाल किया है। दोस्तों आटे की लोई को अच्छे से पानी की सहायता से फैला लें और पूरे हांडी को अच्छे से पैक कर लें। गैस निकलने के लिए इसमें मैंने पहले से छेद किया हुआ है। दोस्तों अब हमारी हांडी दम लगाने के लिए तैयार हो चुकी है। अब इसे हम कम से कम बीस से पच्चीस मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे, जिससे कि हमारा चिकन पूरी तरह से पक पाए। देखिए दोस्तों हमने ढक्कन में जो छेद किया था उसमें से अब गैस बाहर आ रही है। तो चलिए दोस्तों अब हमारा चिकन हांडी लगभग पूरी तरह से तैयार हो चुका है। अब इसे हम चम्मच या चाकू की सहायता से इस पे जो हमने आटे का लेप लगाया था उसे निकाल लेंगे। दोस्तों लेप निकालते समय बहुत सावधानी रखें, क्योंकि भाप की वजह से हाथ जलने की संभावना रहती है। तो देखिए दोस्तों हमारा चिकन जिसमें बहुत अच्छा बॉईल आ चुका है और ये पूरी तरह से पक चुका है। मैं आपको इसके पीसेस निकाल के दिखाता हूँ। हमारा चिकन हांडी बनकर तैयार है। आप चाहें तो इसे चावल या फिर रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हैं।
मैं अक्सर इसे रोटी के साथ ही खाना पसंद करता हूँ। दोस्तों हमारे चैनल के साथ आप जुड़े रहें, हम ऐसे ही नए नई रेसिपी आपके लिए लेकर आते रहेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ एक नई और स्वादिष्ट रेसिपी के साथ। अगर दोस्तों आपको हमारी हांडी चिकन की रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें। Thank you so much for watching my video.